दोस्तों 1993 में Govinda की फ़िल्म आई थी आँखें। इसमें हमें Govinda, चंकी पांडे, रागेश्वरी और रितु शिवपुरी नज़र आई थी और इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट करार दिया गया था। इसके बाद इसी साल Govinda की मुकाबला मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, आदित्य पंचोली और करिश्मा कपूर नज़र आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। इसी साल Govinda की जख्मों का हिसाब मूवी आई। ये एक एक्शन क्राइम मूवी था। इसमें Govinda के साथ फरहानाज, कादर खान और किरण कुमार नज़र आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। इसी साल Govinda की आदमी खिलौना है मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, जितेंद्र, रीना रॉय और मीनाक्षी सिसद्री नज़र आई और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। इसी साल Govinda की भाग्यवान मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda और जूही चावला लीड रोल में नज़र आई थी। और बात करें बॉक्स ऑफ़िस की तो इस मूवी को बॉक्स ऑफ़िस पर अनफॉर्चुनेटली फ्लॉप कर दिया गया। इसके बाद इसी साल के आखिर में तेरे पायल मेरे गीत मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda के साथ मीनाक्षी सिसद्री लीड रोल में नज़र आई और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई। इसके बाद 1994 में Govinda की राजा बाबू मूवी आई। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी था। इस फ़िल्म में Govinda के साथ करिश्मा कपूर, कादर खान, शक्ति कपूर, अरुणा ईरानी, गुलशन ग्रोवर और प्रेम चोपड़ा जैसे बहुत सारे बड़े बड़े कलाकार नज़र आए और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट साबित हुई। इसके बाद इसी साल दुलारा मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, करिश्मा कपूर, रंजीत और गुलशन ग्रोवर नज़र आए और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई। इसी साल Govinda की प्रेम शक्ति मूवी आई। इसमें हमें Govinda, करिश्मा कपूर और पुनीत इसार नज़र आए और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई। इसके बाद Govinda की खुददार मूवी आई। इस फ़िल्म में भी Govinda और करिश्मा कपूर लीड में नज़र आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर सेमी हिट साबित हुई। इसके बाद Govinda की इक्का राजा रानी मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda के साथ विनोद खन्ना और अश्विनी भाव नज़र आई और ये फ़िल्म फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद Govinda की आग मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, सोनाली बिंद्रा, शिल्पा शेट्टी और शक्ति कपूर नज़र आए और ये फ़िल्म भी फ्लॉप साबित हुई। इस फ़िल्म के बाद इसी साल ब्रह्मा मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda, मधु और ऐसा झुकला नज़र आई और इस मूवी को बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप करार दिया गया। इसके बाद इसी साल बेटा हो तो ऐसा मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda के साथ वर्षा नज़र आई और ये फ़िल्म भी फ्लॉप साबित हुई। इस फ़िल्म के बाद 1995 में Govinda की आंदोलन मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda के साथ संजय दत्त, सोमी अली और ममता कुलकर्णी नज़र आई और इस मूवी को बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज करार दिया गया। इसके बाद इसी साल हथकड़ी मूवी आई। इस मूवी में हमें Govinda, शिल्पा शेट्टी और मधु नज़र आई और इस मूवी को बॉक्स ऑफ़िस पर बिलो एवरेज करार दिया गया। इसके बाद इसी साल Govinda की किस्मत मूवी आई। इसमें हमें Govinda और ममता कुलकर्णी लीड में नज़र आई। और बात करें बॉक्स ऑफ़िस की तो ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। इस मूवी के बाद Govinda की कूली नंबर वन मूवी आई। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी था। इसमें हमें Govinda, करिश्मा कपूर, कादर खान, कंचन और हरीश कुमार नज़र आए। इस मूवी को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस मूवी को तीन करोड़ के बजट में बनाया गया था और इस मूवी ने बॉक्स ऑफ़िस पर 23 करोड़ का कलेक्शन किया और मूवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रही। इसके बाद इसी साल के आखिर में Govinda की गेम्बलर मूवी आई। इसमें हमें Govinda, शिल्पा शेट्टी और आदित्य पंचोली नज़र आए और इस मूवी को बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप करार दिया गया। इसके बाद साल 1996 में Govinda की साजन चले ससुराल मूवी आई। इसमें हमें Govinda, करिश्मा कपूर, तब्बू, सतीश कौशिक और कादर खान नजर आए। और बात करें बॉक्स ऑफिस की तो ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस मूवी का बजट जहां चार करोड़ था, वहीं इस मूवी ने 25 करोड़ का कलेक्शन किया और मूवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इसके बाद Govinda की माहिर मूवी आई। इस मूवी में Govinda के साथ हेमा मालिनी और फरहा नाज थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई। इसके बाद Govinda की जोरदार मूवी आई। इस मूवी में Govinda, आदित्य पंचोली, मंदाकिनी और नीलम खोतरी थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद Govinda की छोटे सरकार मूवी आई। इस मूवी में Govinda, शिल्पा शेट्टी और कादर खान नजर आए और इस मूवी को भी फ्लॉप करार दिया गया। इसके बाद 1997 में Govinda की हीरो नंबर वन मूवी आई। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी था। इसमें हमें Govinda, करिश्मा कपूर, परेश रावल और कादर खान देखने को मिले और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस मूवी का बजट जहां छह करोड़ था, वहीं इस मूवी ने 25 करोड़ का कलेक्शन किया और मूवी ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इसके बाद इसी साल दो आंखें बारह हाथ मूवी आई। इस मूवी में Govinda, जॉनी लीवर, मधुवती पटवर्धन और रूपाली गंगुली नजर आई और इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर एवरेज करार दिया गया। इसके बाद Govinda की अग्नि चक्र मूवी आई। इसमें हमें Govinda, नसीरुद्दीन शाह, डिम्पल कपाड़िया और अनुपम खेर लीडर में नजर आए और इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर करार दिया गया। इसके बाद 1997 के आखिर में Govinda की दीवाना मस्ताना मूवी रिलीज हुई। इस फिल्म में हमें Govinda, अनिल कपूर और जूही चावला लीडर में देखने को मिली और इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर हिट करार दिया गया था। इस मूवी के बाद 1998 में Govinda की बनारसी बाबू मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda के साथ शक्ति कपूर, रामिया और कादर खान नजर आए और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद Govinda की आंटी नंबर वन मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda, रवीना टंडन और कादर खान लीडर में देखने को मिले और इस मूवी को उस टाइम पर बिलो एवरेज करार दिया गया, लेकिन अभी इस मूवी को लोग बेहद ही पसंद करते हैं। इस मूवी के बाद Govinda की अचानक मूवी आई। ये एक एक्शन थ्रिलर मूवी था। इसके लीडर में हमें Govinda, फरहा नाज और मनीषा कोइराला लीडर में देखने को मिली और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। इस फिल्म के बाद Govinda की दूल्हे राजा मूवी आई। इसमें हमें Govinda, कादर खान, रवीना टंडन और जॉनी लीवर लीडर में देखने को मिले और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस मूवी को पांच करोड़ के बजट में बनाया गया था और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 22 करोड़ का कलेक्शन किया और मूवी ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस फिल्म के बाद Govinda की महाराजा मूवी आई। ये एक ड्रामा एक्शन मूवी था। इसमें हमें Govinda और मनीषा कोइराला लीडर में देखने को मिली और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। इस मूवी के बाद इसी साल बड़े मियां छोटे मियां मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda, अमिताभ बच्चन और रवीना टंडन लीडर में देखने को मिली और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। इस मूवी के बाद Govinda की परदेसी बाबू मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda, रवीना टंडन और शिल्पा शेट्टी देखने को मिली और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद 1998 के आखिर में Govinda की नसीब मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda के साथ ममता कुलकर्णी, लीड रोल में देखने को मिली और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई। इस मूवी के बाद 1999 की शुरुआत में Govinda की अनाड़ी नंबर वन मूवी आई। इस मूवी में Govinda, सिमरन और कदार खान लीड रोल में थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सेमी हिट साबित हुई। इस मूवी के बाद Govinda की राजा जी मूवी आई। इस मूवी में हमें Govinda के साथ रंजीत और रवीना टंडन लीड रोल में देखने को मिली। ये एक रोमांस कॉमेडी मूवी था और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद इसी साल हसीना मान जाएगी मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda के साथ संजय दत्त, करिश्मा कपूर और पूजा बत्रा लीड में नज़र आई और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। इसके बाद 1999 के आखिर में Govinda की हम तुम पे मरते हैं मूवी आई। ये एक रोमांस ड्रामा मूवी था। इसके लीड में हमें Govinda और उर्मिला माटोंडेकर नज़र आई और इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप करार दिया गया। इसके बाद साल 2000 की शुरुआत में Govinda की हद कर दी आपने मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, रानी मुखर्जी और जॉनी लीवर नज़र आए और ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई। इसके बाद Govinda की जोरू का गुलाम मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda और ट्विंकल खन्ना लीड रोल में थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बिलो एवरेज साबित हुई। इसके बाद इसी साल कुंवारा मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda और उर्मिला माटोंडेकर लीड रोल में थी और इस फ़िल्म को एवरेज करार दिया गया। इसके बाद इसी साल शिकारी मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda, करिश्मा कपूर और तब्बू लीड रोल में देखने को मिली और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। इस मूवी के बाद Govinda की जिस देश में गंगा रहता है मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, सोनाली बिंद्रा और रिंकी खन्ना लीड रोल में नज़र आई और इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप करार दिया गया। इस मूवी के बाद Govinda की बेटी नंबर वन मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, जॉनी लीवर और रंभा लीड रोल में नज़र आए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई। इस मूवी के बाद Govinda की 2001 में जोड़ी नंबर वन मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda, संजय दत्त, मोनिका बेदी और ट्विंकल खन्ना लीड में नज़र आई और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट साबित हुई। इसी साल Govinda की अलबेला मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, ऐश्वर्या राय बच्चन, जैकी श्रॉफ और नम्रता शिरोडकर नज़र आए और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद Govinda की दिल ने फिर याद किया है मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, तब्बू और पूजा बत्रा लीड में नज़र आई और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद Govinda की क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता मूवी आई। इसमें हमें Govinda और सुष्मिता सेन लीड में नज़र आई और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर 2001 के आखिर में Govinda की आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda, जूही चावला, जॉनी लीवर, खिड़की देवी, संद्राचूर सिंह, विजय आनंद और ईशा कोप्पिकर नज़र आई और इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद 2002 में Govinda की प्यार दीवाना होता है मूवी आई। इस फ़िल्म में Govinda और रानी मुखर्जी लीड रोल में नज़र आए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बहुत बड़ी डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद अखियों से गोली मारी मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda और रवीना टंडन नज़र आए थे और ये फ़िल्म फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद वाह तेरा क्या कहना मूवी आई। इसमें Govinda, प्रीति और रवीना टंडन थी और ये फ़िल्म भी डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद चलो इश्क लड़ाएँ मूवी आई। इस फ़िल्म में हमें Govinda और रानी मुखर्जी देखने को मिली और इस फ़िल्म को भी डिजास्टर करार दिया गया। फिर इसके बाद 2003 में एक और एक ग्यारह मूवी आई। इस फिल्म में Govinda, संजय दत्त, जैकी श्रॉफ, अमृता अरोड़ा और नंदिनी सिंह थी और इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद Govinda की राजा भैया मूवी आई। इस फिल्म में Govinda और आरती छाबरिया लीड रोल में थी और ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद Govinda की खुल्लम खुल्ला प्यार करे मूवी आई। इसमें हमें Govinda और प्रीति लीड रोल में देखने को मिली और ये फिल्म भी डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद 2005 में Govinda की सुख मूवी आई। इस फिल्म में भी Govinda और आरती छाबरिया लीड रोल में थी और ये फिल्म भी डिजास्टर साबित हुई। इस फिल्म के बाद 2006 में Govinda की सैंडविच मूवी आई। इसमें हमें Govinda, महिमा चौधरी और रवीना टंडन देखने को मिली और ये फिल्म भी अनफॉर्चुनेटली डिजास्टर साबित हुई। फिर इसी साल भागम भाग मूवी रिलीज हुई। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी था। इसमें हमें Govinda, अक्षय कुमार, परेश रावल, लारा दत्ता और राजपाल यादव जैसे बहुत बड़े-बड़े कलाकार नजर आए और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद 2007 में Govinda की जहां जाएगा हमें पाएगा मूवी आई। इस मूवी में Govinda, कनिष्का कपूर, दिव्या और कादर खान नजर आए और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद पार्टनर्स मूवी आई। इसमें हमें Govinda, सलमान खान, लारा दत्ता और कटरीना कैफ लीड में नजर आई और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। इस मूवी के बाद 2009 में Govinda की चल चला चल मूवी आई। इस फिल्म में Govinda, रीमा सेन और परेश रावल लीड रोल में थे। ये बहुत बढ़िया कॉमेडी मूवी थी बट अनफॉर्चुनेटली इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप करार दिया गया। फिर इसी साल लाइफ पार्टनर्स मूवी आई। इस फिल्म में Govinda, तुषार कपूर, फरदीन खान, गिलिनिया डिसूजा और प्राची देसाई नजर आई। ये एक कॉमेडी रोमांस मूवी था और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। इस मूवी के बाद 2010 में रावण मूवी आई। इस फिल्म में अभिषेक बच्चन, ऐश्वर्या राय बच्चन और Govinda नजर आए और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। इस मूवी के बाद 2011 में Govinda की नोटी एट फोर्टी मूवी आई। इसमें हमें Govinda के साथ यूविका चौधरी नजर आई और ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद इसी साल लूट मूवी आई। इस फिल्म में Govinda, सुनील शेट्टी, जावेद जाफरी, रवि किशन, किम शर्मा, हंसिका मोटवानी और इसके अलावा और भी बहुत सारे कलाकार नजर आए बट ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद 2013 में Govinda की दीवाना मैं दीवाना मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda, प्रियंका चोपड़ा और कादर खान नजर आए और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई। इसके बाद Govinda 2014 में आई फिल्म किल दिल में नजर आए। इस फिल्म में Govinda ने विलन का किरदार निभाया था। बात करें इस मूवी की तो इस मूवी में हमें Govinda, रणवीर सिंह, परिणीता चोपड़ा और अली जाफर नजर आए और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। इसके बाद इसी साल हैप्पी एंडिंग मूवी आई। इस फिल्म में भी Govinda लीड में नहीं थे, उन्होंने सपोर्टिंग कैरेक्टर का किरदार निभाया था। बात करें इस मूवी की तो ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद 2017 में Govinda की आ गया हीरो मूवी आई। इस फिल्म में Govinda और पूनम पांडे लीड में नजर आए और इस मूवी को भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप करार दिया गया। इस मूवी के बाद 2018 में Govinda की फ्राइडे मूवी आई। इस फिल्म में हमें Govinda और वरुण शर्मा लीड में देखने को मिले और इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद 2019 में Govinda की आखिरी मूवी आई। इस फिल्म का नाम था रंगीला राजा। इसमें हमें Govinda के साथ मिसिका नजर आई और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई। दोस्तों ये थी मूवी लिस्ट Govinda की सभी movies का। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करना मत भूलना। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।